जय श्री राम सभी को। देखिए, कौन नहीं चाहेगा कि उसके अंदर पराक्रम हो, हिम्मत हो, साहस हो और बल हो, क्योंकि किसी भी कार्य को करने के लिए सबसे पहले साहस और हिम्मत होना बहुत ज़रूरी है और पराक्रम और बल के द्वारा ही किसी कार्य में सफलता प्राप्त की जा सकती है। तो इन सभी को जो देने वाले ग्रह हैं वे हैं मंगलदेव। इसीलिए मंगलदेव को सभी ग्रहों का सेनापति कहा जाता है। ये बल, पराक्रम, हिम्मत, साहस, ऊर्जा देने वाले ग्रह हैं। तो आइए बात करते हैं कि मंगलदेव के राशि परिवर्तन का, कि मंगलदेव राशि परिवर्तन 10 मई 2023 को बुध देव की राशि मिथुन से निकलकर चंद्रमा की राशि कर्क में कर रहे हैं। मंगलदेव चंद्रमा के घर जा रहे हैं और यहाँ 30 जून 2023 तक रहेंगे। तो karsk rashi जल तत्व की राशि है और मंगलदेव अग्नि तत्व के ग्रह हैं। तो अग्नि वाले ग्रह जल तत्व की राशि कर्क में जा रहे हैं, तो वहाँ ये नीच के हो जाते हैं। तो आइए बात करते हैं कि मंगलदेव के नीच राशि कर्क में आने पर सभी बारह राशि वाले जातकों को ये कैसा कैसा फल देने वाले हैं। राशिफल जानने से पहले जान लेते हैं कि मंगलदेव 22 अप्रैल 2023 से 16 मई 2023 तक punarvasu nakshtra में रहेंगे। punarvasu nakshtra के स्वामी देवगुरु बृहस्पति हैं। मंगल नीच राशि में प्रवेश करेंगे 10 मई 2023 को दोपहर बाद एक बजकर उनचास मिनट पर। तो 10 मई 2023 से 16 मई 2023 तक मंगलदेव बृहस्पति के nakshtra punarvasu में रहने के कारण जिनकी भी जन्म kundli में देवगुरु बृहस्पति जिन दो भावों के स्वामी हैं, यानी कि बृहस्पति की राशि धनु और मीन है, तो kundli में जहां 9 नंबर और 12 नंबर लिखा है उन भावों से संबंधित कुछ ना कुछ परेशानी मंगलदेव अवश्य ही देंगे, क्योंकि नीच के होकर के और बृहस्पति के nakshtra में रहेंगे।
और 16 मई 2023 से मंगल pushya nakshtra में चले जाएंगे, जो कि शनि महाराज का nakshtra है। इसमें 16 मई 2023 से 8 जून 2023 को दोपहर बाद तीन बजकर बाईस मिनट तक रहेंगे। तो जिनकी जन्म kundli में शनि जिन दो भावों के स्वामी हैं, यानी कि शनि की दो राशियां हो गई मकर और कुंभ, तो जन्म kundli में जिन भावों में 10 और 11 नंबर लिखा है उन भावों से संबंधित समस्याएं आएंगी, क्योंकि मंगल देव नीच के होकर के और शनि महाराज के pushya nakshtra में आएंगे। अब 8 जून 2023 के बाद 30 जून 2023 तक aslesha nakshtra में मंगलदेव रहेंगे, जिसके स्वामी बुध ग्रह हैं। तो जिनकी जन्म kundli में बुध जिन भावों के स्वामी हैं, यानी कि बुध की राशियां हो गई मिथुन और कन्या, तो जहां 3 नंबर लिखा है और 6 नंबर लिखा है, तो उन भावों से संबंधित समस्याएं देंगे। आइए अब जानते हैं कि 12 राशि वाले जातकों को मंगल देव के नीच राशि में आने पर ये कैसा कैसा फल देंगे। यहाँ इस kundli में मैंने पहले भाव में मेष राशि लिखी है, दूसरे भाव में वृषभ राशि, तीसरे भाव में मिथुन राशि, इसी क्रम में 12वें भाव तक यानी कि मीन राशि तक मैंने लिखी है। तो आपकी जो भी राशि है, यानी कि मेष राशि है या वृषभ राशि है, मिथुन राशि है, कोई सी भी राशि है, तो अपनी अपनी राशियों के हिसाब से आप देखेंगे कि किस राशि वालों को मंगल देव कैसा फल देंगे। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं कि मेष राशि वाले जातकों के मंगलदेव चौथे भाव में नीच राशि में आए हैं और मंगल मेष राशि और वृश्चिक राशि के स्वामी हैं। तो अष्टम भाव में वृश्चिक राशि होने के कारण आठवें भाव के स्वामी भी बनते हैं। तो मेष राशि के जातकों में आत्मविश्वास की कमी देखने में आएगी और कुछ निर्णय लेने में भी कठिनाई होगी। और मेष से चतुर्थ भाव यानी कि karsk rashi, और karsk rashi में मंगलदेव नीच के होकर आए हैं, तो ये मेष राशि से चौथा भाव हो गया।
तो चौथा भाव घर का होता है, माता का होता है। तो यहाँ मंगल के नीच में आने से मेष राशि वालों के घर में कुछ तनावपूर्ण माहौल बनेगा और माताजी को भी कुछ स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं हो सकती हैं। मेष राशि वालों को इस समय में भूमि, मकान और वाहन से संबंधित कोई कार्य नहीं करना चाहिए, अन्यथा उन्हें कुछ नुकसान होने की संभावना है। मेष राशि वालों के लिए मंगल की वस्तुओं का दान करना उचित रहेगा। नंबर दो देखते हैं कि वृषभ राशि वाले जातकों के लिए मंगल बारहवें भाव और सातवें भाव का स्वामी बन रहा है। तो वृषभ राशि वालों के लिए तीसरे घर में मंगल नीच का होने से पराक्रम और हिम्मत का सही रूप से सदुपयोग करना होगा। जहां जरूरत नहीं है वहां बेवजह अपने पराक्रम का उपयोग ना करें। और वृषभ राशि से सातवें भाव का स्वामी भी मंगल होने से वैवाहिक जीवन में भी तनाव की स्थिति बनेगी। बेवजह दाम्पत्य जीवन में तनाव बन सकता है। पति पत्नी के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है। अतः वृषभ राशि वाले जातकों को अपनी मैरिड लाइफ में छोटी मोटी बातों को इग्नोर करके चलना होगा। वृषभ राशि वालों के मंगल बारहवें भाव के स्वामी होने के कारण इनका कुछ व्यर्थ के कार्यों पर खर्चा बढ़ सकता है, तो खर्चे पर नियंत्रण रखने की कोशिश करें। वृषभ राशि वाले वो जातक जो विदेश जाने की कोशिश कर रहे हैं, उनके विदेश जाने के योग भी बनेंगे, लेकिन सावधानी के साथ जाना होगा क्योंकि मंगल नीच राशि में आए हैं। अब देखते हैं कि मिथुन राशि वाले जातकों के लिए मंगल ग्यारहवें भाव यानी आय भाव के स्वामी और छठे भाव के स्वामी बन रहे हैं। तो मिथुन राशि वाले जातकों को अपनी वाणी पर संयम रखना होगा, क्योंकि मंगल नीच के होकर इनके वाणी भाव यानी कि दूसरे भाव पर आए हैं। मिथुन राशि वाले जातकों को किसी को रुपयों के देने से बचना होगा, अन्यथा किसी को दिया धन वापस आने में परेशानी होगी, धन फंस सकता है, कारण कोई भी बन सकता है। और अपनी बोलचाल में संयम बरतना होगा, किसी से भी बातचीत करने में जल्दबाजी नहीं करनी है, सोच समझकर बातचीत करें, अन्यथा आप किसी परेशानी में फंस सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, karsk rashi वाले जातकों के लिए मंगल पंचम और दसम भाव के स्वामी बन रहे हैं। तो पंचम भाव के स्वामी बनने के कारण karsk rashi वाले जातकों को संतान संबंधी कोई चिंता बन सकती है, संतान को कुछ समस्या हो सकती है। दसम भाव के स्वामी होने के कारण karsk rashi वाले जातकों को अपने कार्य स्थल पर वाणी संयम रखना है और कार्यों को करने में जल्दबाजी नहीं करनी है। karsk rashi वाले जातकों के पीठ और कमर में दर्द की समस्या हो सकती है और पंचम भाव के स्वामी होने के कारण विद्या में भी इनके रुकावट आ सकती है। नेक्स्ट है सिंह राशि वाले जातकों के लिए इनके मंगल चौथे भाव और नौवें भाव के स्वामी बन रहे हैं। मंगल चतुर्थेश और नवमेश बनकर बारहवें भाव में बैठ रहे हैं। सिंह राशि वाले जातकों का धन कुछ व्यर्थ के कार्यों पर खर्च हो सकता है, तो अपने खर्चे पर नियंत्रण रखें और इनके विदेश जाने का सपना भी पूरा हो सकता है। सिंह राशि वाले जातकों को वाहन सावधानी पूर्वक चलाना चाहिए, इनको कोई चोट आदि लगने की संभावना बनती है। इनको इस समय में ऐसा लगेगा कि भाग्य साथ नहीं दे रहा है, किए गए कार्यों का संपूर्ण फल नहीं मिल पाएगा और घर परिवार पर धन भी खर्च होगा। नेक्स्ट है कन्या राशि वाले जातकों के मंगल तीसरे भाव और आठवें भाव के स्वामी बन रहे हैं। कन्या राशि वालों के पराक्रम को मंगल बढ़ाएगा, लेकिन इनको पराक्रम सही दिशा में लगाना होगा, क्योंकि इनके पराक्रम भाव के स्वामी मंगल हैं और वो नीच के हैं। किसी भी kundli में तीसरे भाव से छोटे भाई का और ग्यारहवें भाव से बड़े भाइयों को देखते हैं, तो कन्या राशि वालों के ग्यारहवें भाव में नीच के मंगल से इनके लिए अपने छोटे व बड़े दोनों ही भाइयों से विनम्रता से पेश आना है। इनके भाइयों को भी सावधानी बरतनी चाहिए, क्योंकि भाई भाइयों में आपस में विवाद हो सकता है। आय भाव में नीच के मंगल बैठने से किसी अनैतिक तरीके से धन आ सकता है, तो ऐसे धन से भी इन्हें बचना चाहिए, क्योंकि अनैतिक रूप से आया हुआ धन बर्बादी का कारण बनता है। नेक्स्ट देखते हैं तुला राशि वाले जातकों के लिए मंगल दूसरे और सातवें भाव का स्वामी होकर दसवें भाव में बैठ रहे हैं। मंगल के इस गोचर के कारण आपके कार्य क्षेत्र में कुछ कमियां निकाली जा सकती हैं, जिनकी वजह से लोगों के बीच कुछ नीचा देखना पड़ सकता है। तो अपने कार्य क्षेत्र पर विशेष ध्यान रखें। सप्तम भाव के स्वामी नीच के होकर दसम भाव में होने के कारण वैवाहिक जीवन में कुछ परेशानियां पैदा होंगी। पत्नी को शारीरिक समस्याएं हो सकती हैं। कुछ पुरानी रक्त से संबंधित बीमारी परेशान कर सकती है। महिला जातकों के पति को कुछ बीमारी परेशान कर सकती है, तो ऐसे में मंगल की वस्तुओं का दान करना उचित रहेगा। नेक्स्ट है वृश्चिक राशि वालों के लिए मंगल लगन का स्वामी और छठे भाव के स्वामी होकर भाग्य भाव में बैठ रहे हैं। जब लग्नेश नीच के होकर भाग्य भाव में बैठते हैं तो भाग्य में कमी देते हैं। भाग्य का सहारा इस समय में वृश्चिक राशि वालों को नहीं मिल पाएगा। इस समय में किसी धर्म मंदिर, तीर्थ यात्रा के लिए जाने का समय भी बनता है और इनको अपने इष्ट देव के मंदिर में जाकर आराधना करनी चाहिए, तो भाग्य का सहारा इनको प्राप्त होगा। वृश्चिक राशि वालों को सांस और गले से संबंधित या पैरों से रिलेटेड कोई बीमारी परेशान कर सकती है, तो इनको इस समय में विशेष ध्यान रखना है। नेक्स्ट है धनु राशि वालों के लिए मंगल पंचम भाव और बारहवें भाव का स्वामी होकर अष्टम भाव में बैठ रहे हैं, तो धनु राशि वालों को वाहन सावधानी से चलाना चाहिए और कोर्ट कचहरी से भी बचकर रहना चाहिए। यह मंगल इनको कोर्ट कचहरी के मामलों में फंसा सकते हैं। बारहवें भाव का स्वामी होने के कारण हॉस्पिटल भी ले जा सकते हैं और कुछ व्यर्थ के कार्यों पर धन खर्च करना पड़ सकता है।
धनु राशि वाले जातकों के संतान भाव के स्वामी होकर अष्टम भाव में जाने के कारण संतान की तरफ से भी इनको चिंता रह सकती है। धनु राशि वाले जातक अपने बच्चों पर भी ध्यान रखें, इनको चोट लगने की संभावना भी बनती है। नेक्स्ट है मकर राशि। तो मकर राशि के लोगों के मंगल चौथे भाव और ग्यारहवें भाव के स्वामी होकर सप्तम भाव में बैठ रहे हैं। तो मकर राशि वालों के वैवाहिक जीवन में परेशानी पैदा करेंगे। पति पत्नी में विचारों का तालमेल नहीं बैठेगा और जीवन साथी को किसी रक्त से संबंधित बीमारी भी हो सकती है। पति पत्नी के बीच तनाव रहेगा और घर में कलह का वातावरण बन सकता है। मकर राशि वालों के लिए अपने वैवाहिक जीवन में शांति बनाकर रखनी चाहिए। मकर राशि वाले ऐसे जातक जो किसी रोजगार की तलाश में हैं, उनको इस समय में रोजगार के लिए ज़्यादा भागदौड़ करनी पड़ेगी, फिर भी पूर्ण रूपेण रोजगार प्राप्त नहीं होगा, सफलता कम और असफलता ज़्यादा मिलेगी। तो इनको मंगल की वस्तुओं का दान करना उचित रहेगा। नेक्स्ट है कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों के लिए मंगल तीसरे भाव और दसवें भाव के स्वामी हो रहे हैं और नीच के होकर छठे भाव में बैठ रहे हैं। तो कुंभ राशि वालों को अपने कुछ छुपे हुए शत्रु परेशान करेंगे और इनको अपने शत्रुओं से सावधान रहना चाहिए। कुंभ राशि वाले जातकों को पेट से रिलेटेड, डाइजेशन रिलेटेड कुछ परेशानी हो सकती है। कुंभ राशि वालों के पराक्रम और हिम्मत में कुछ कमी आएगी, कारण शत्रुओं द्वारा परेशान करना हो सकता है, जिससे व्यक्ति अपने आप को हिम्मत हार महसूस कर सकते हैं। नेक्स्ट है मीन राशि। तो मीन राशि वाले जातकों के लिए मंगल दूसरे भाव और भाग्य भाव के स्वामी होकर पंचम भाव यानी कि संतान भाव में बैठ रहे हैं। तो मीन राशि वालों को किसी से भी वार्तालाप बड़ी सोच समझकर करना चाहिए। अपने कुटुंब परिवार वालों से कुछ विवाद वाली स्थिति बन सकती है, कुछ मनमुटाव हो सकता है। इस समय में इनको लगेगा कि भाग्य इनका साथ नहीं दे रहा है और संतान पक्ष को लेकर भी चिंता बनी रहेगी।
मंगल देव karsk rashi में गोचर के दौरान punarvasu, पुष्य और aslesha इन नक्षत्रों से गुजरेंगे तो punarvasu के स्वामी देवगुरु बृहस्पति, पुष्य के स्वामी शनि महाराज और aslesha के स्वामी बुध देव हैं। इन ग्रहों को यानी बृहस्पति, शनि और बुध, इनको अपनी जन्म kundli में देखिए कि किस अवस्था में बैठे हैं। यदि शुभ अवस्था में बैठे हैं तो कुछ कम बुरा फल मंगल देंगे, और यदि ये ग्रह अशुभ अवस्था में बैठे हैं तो मंगल इनके नक्षत्रों में गुजरने के दौरान ज़्यादा अशुभ फल देंगे। जिनके बृहस्पति, शनि और बुध अशुभ अवस्था में हैं उनको अशुभ फल ज़्यादा मिलेगा। तो ऐसे जातकों को इन ग्रहों से संबंधित वस्तुओं का दान करना चाहिए और मंगल के लिए मंगल की वस्तुओं का दान करना चाहिए, जिसमें आप मसूर, गुड़, तांबे की वस्तु, लाल रंग का कपड़ा, इनका दान करें। मंगल के गोचर के अशुभ प्रभाव से बचने का संकल्प लेकर के इन वस्तुओं का दान करें। परमात्मा सभी का मंगल करें। सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।